Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो प्यारे बच्चों, ये जो वीडियो आपके सामने है ये CUET 2023 के लिए एक शॉर्ट इन्फॉर्मेशन बुलेटिन के रूप में ये वीडियो आपके लिए मैं लेकर के आ रहा हूँ। तो बच्चों, करना क्या है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहाँ पर एक व्हाट्सएप ग्रुप है। आगे बढ़ने के पहले उस व्हाट्सएप ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन से जा कर के ज्वाइन कर लो। वो CUET के बैचेस के लिए उसमें CUET लिखा हुआ है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर CUET के बैच के इन्फॉर्मेशन और बाकी की सारी तैयारी उस ग्रुप के थ्रू आपको करवाई जा सकती है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। हम इस वीडियो में काफ़ी सारी बातें करेंगे कि CUET को हमें कैसे क्रैक करना है, ओके, इसके क्या फ़ायदे हैं, फिर हमें एग्जामिनेशन में कितने क्या किस मार्क्स का आएगा, निगेटिव मार्किंग कितनी है, काफ़ी सारी बातें करेंगे, कौन सा कॉलेज किस मार्क्स के मिलेगा। तो ये वीडियो की पहली सीरीज़ है, मैं पहली सीरीज़ आपके लिए लेकर के आया हूँ। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिए, ये एक आपके सामने पेज दिखाई दे रहा है जिसमें लिखा है CUET mathematics syllabus 2023 overview. तो मैं यहाँ पर आपको दोस्तों ओवरव्यू दिखा रहा हूँ इस 2023 के पेपर का कि इसमें मेन मेन बातें जो होंगी क्या होंगी। ओके, इस पेपर का ओवरव्यू देखिए आप। तो आप जानते हैं एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी भारत की जो सबसे विश्वसनीय एजेंसी है NDA करवा रही है आपको। एग्जामिनेशन का नाम है कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, जिसे CUET बोलते हैं 2023। और ये अलग-अलग लैंग्वेज में होगा, मतलब आप क्योंकि नॉर्थ इंडियन बच्चों से मैं डील कर रहा हूँ तो इंग्लिश और हिंदी के बच्चे हमारे पास ज़्यादा हैं जो हमारे वीडियो को देख रहे हैं। कैसा टेस्ट होगा बच्चों, ये ऑनलाइन टेस्ट होगा। तो जिन बच्चों को कंप्यूटर चलाने की बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं है, थोड़ी सी कंप्यूटर चलाने की प्रैक्टिस कर लीजिए। मैं कहूँगा कि 2-4 मॉक टेस्ट कहीं पर जा करके आप इसको दे दीजिए, थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस हो जाए। इस स्पेशली ऑप्शन में टिक वगैरह कैसे करना है, है ना, उसमें पैलेट्स वगैरह आती हैं, मतलब डरा नहीं रहा हूँ मैं आपको, थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है। ओके, थोड़ा सा नेट से वगैरह से देख लीजिए। ऐसा ना हो कि आप ज़िंदगी में पहली बार CUET देने जाएं, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देने जाएं और आप परेशान हो जाएं, इसलिए बात देखिए। टाइम अलॉटेड, यहाँ पर आपको जो मैथ्स का एग्जाम होगा इसमें आपको 45 मिनट्स दिए जाएंगे। कितने दिए जाएंगे? 45 मिनट्स। ओके, अब देखिए आपके पास में number of question in math section, math section में टोटल आपके पास में 85 क्वेश्चन आने वाले दोस्तों। और याद रखिएगा 85 में आपको 85 नहीं करने हैं। ओके, 85 में आपको total number of question to be answered in mathematics आपको मैक्सिमम 65 क्वेश्चंस करने हैं। ओके, आपको अधिक से अधिक कितने क्वेश्चन करने हैं? 65। आपको 85 बिल्कुल नहीं करने हैं, आपको 65 क्वेश्चंस करने हैं। अब मैं यदि मार्क्स की बात करूं मैं तो टोटल मार्क्स आपको कितने मिलेंगे? 325, मतलब 65 मल्टीप्लाई बाई 5, 5 5 ज़ा 25, ये हो गया 5 और ये कितना बन गया 325, मतलब हर क्वेश्चन में आपको 5 मार्क्स मिलेगा। ओके, और 1/5 निगेटिव मार्किंग है, यदि आप गलत करेंगे तो 1/5 मतलब 5 हिस्सा यानी कि माइनस वन डिडक्ट हो जाएगा। और अगर आप आंसर नहीं करते हैं तो आप 0, कुछ भी ना आपको मिलेगा ना आपको घटेगा। ओके, तो आपको इस तरीके से ये इसका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है। ओके, अब बातें करते हैं कि हमें जो 45 में से 45 मिनट्स में 85 क्वेश्चन है वो हमें कितने स्लॉट में दिए जाएंगे। देखिए ये जो पेपर आपका होता है ना, इसमें आपके ये क्वेश्चन मैथ्स के पेपर तीन पार्ट में आते हैं। अब इन तीन पार्टों की हम डिटेल में बात करते हैं। ओके, तो I hope ये क्लासिफिकेशन आपको समझ में आ गया होगा। अब आइए बात करते हैं कि हमें किस तरीके से पेपर आएगा। अभी तक मैंने आपको क्या दिखाया, अभी तक में मेन बात आप यही याद रखिए कि आपको 85 मिनट्स का पेपर रहेगा, सॉरी 85 क्वेश्चंस रहेंगे, आपको 45 मिनट्स मतलब बहुत स्पीड चाहिए आपको। ओके, स्पीड चाहिए। अब एक बात याद रखो बच्चों, मैं आपको एक बहुत काम की बात बता रहा हूँ। जिस क्वेश्चन में आपसे स्पीड मांगी जा रही है, मतलब आप देखिए ऑन एन एवरेज आपको 65 क्वेश्चंस मिल रहे हैं और 45 मिनट्स मिल रहे हैं, ठीक है ना। तो आप निकाल लो कि आपके पास 45 मिनट्स के हिसाब से मतलब एक क्वेश्चन को आपको एक मिनट से भी कम देना है, क्योंकि आपको जो total number of question answer करने हैं मैक्सिमम वो कितने हैं, 65 है। मतलब हो क्या रहा है कि आपके पास 65 क्वेश्चन है, पैंसठ क्वेश्चन है और आपको कितना दिया रहा है, 45 मिनट दिया जा रहा है, देख रहे हो आप। और उसमें भी आपको 85 क्वेश्चन में से 65 सेलेक्ट करने हैं, तो टोटल 85, उसमें से आपको चुनने कितने हैं 65, और आपको टाइम कितना मिला है 45, मतलब कि 65 क्वेश्चंस आपको 45 मिनट में करने हैं। तो अगर आप देखो तो मतलब एक मिनट में आपको एक क्वेश्चन से ज़्यादा क्वेश्चन आपको करना पड़ेगा। मतलब लगभग अगर आप जो है डेढ़ से दो क्वेश्चन मान के चलिए कि एक क्वेश्चन अगर आप एक मिनट में करते हैं तो आप पीछे रह जाएंगे, क्योंकि टाइम तो निकल ही जाएगा। अगर आप एक मिनट में एक क्वेश्चन कर रहे हैं तो 65 क्वेश्चन को करने के लिए आपको 65 मिनट लगेंगे, तो आप कहाँ रह जाएंगे, आप बहुत पीछे रह जाएंगे। इसका मतलब आपको एक मिनट से भी कम समय लगने वाला है। इसका मतलब क्या होने वाला है, ये जो क्वेश्चन पेपर आने वाला है ये प्योरली लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन आएगा। ओके, यानी मैं कहूँगा बहुत सारा पार्ट इसमें मेमोरी बेस्ड रहेगा, जो आपको फॉर्मूले आपको याद करने पड़ेंगे। तो मैं एक चीज़ को बहुत पक्के से कह सकता हूँ कि इस एग्ज़ाम में आप फॉर्मूले तो बिल्कुल रगड़ मार दो, बिल्कुल मतलब कि फॉर्मूले तो ऐसी स्पीड वाली तैयारी कर लो कि भाई साहब आपको रात को कोई उठा के भी पूछे नींद में तो आप इसका जवाब दे लो। तो फॉर्मूले आप इसके बारे में डिस्कस कर लो, पूरी याद कर डालो। अभी डिटेल्ड स्ट्रेटजी मैं बाद में बताऊंगा, अभी तो खैर मैं दूसरी चीज़ बता रहा हूं, तो मैं अपने टॉपिक पे आता हूं जिस पे मैं बात कर रहा था। अब देखिए सिलेबस यूनिट वाइज की हम बात कर दें, यूनिट वाइज सिलेबस अभी देखेंगे हम तो क्या लिखा है यहाँ पे कि यहाँ पर जो आपका पेपर है इसको दो सेक्शन में ब्रेक किया गया है, सेक्शन ए में और सेक्शन बी में। ओके, अभी आपका ध्यान कितने क्वेश्चन पे, 45 क्वेश्चन पे। देखो तो 45 क्वेश्चन का जो है भाई बंटवारा जो है आपको करना है, 45 क्वेश्चन करना है। कितने में से करना है? 65 में से। तो आपको दिए कितने रहेंगे? 65 क्वेश्चन, है ना। आपको 65 क्वेश्चन करना है। अब 65 क्वेश्चन कैसे करना है कि एक तरफ से पूरे कर डालने हैं 65? बिल्कुल नहीं। याद रखना, देखो गलती हो जाती है, बच्चे याद नहीं रखते हैं, सीधे सीधे 65 करवाते देते हैं, ऐसा नहीं होता भाई साहब। ये है स्कीम आपकी, देखिए 65 क्वेश्चन की। पहला जो आपका सेक्शन ए है, तीन सेक्शन में आपका पेपर रहेगा, ओके, मतलब दो सेक्शन में है और सेक्शन बी को दो पार्ट में बांट दिया गया है। देखो पहला तो आपके पास में सेक्शन ए है, सेक्शन ए में आपके पास में 15 क्वेश्चन आएंगे, ओके, और ये 15 के 15 आपको अटेम्प्ट करने हैं सभी को, ओके। अब आप सोच रहे होगे यहाँ पे दो सेक्शन क्यों बन गए। देखो भाई सेक्शन ए सबके लिए कंपलसरी है, चाहे वो प्योर बीएससी वाला हो या अप्लाइड मैथमेटिक्स वाला हो या मैथ्स प्लस कॉमर्स वाला हो, जो भी कुछ होने वाला है, अलग-अलग स्ट्रीम के भी सब्जेक्ट होने वाले हैं, मैथ्स के साथ जो क्लब होते हैं, तो उनको ये करना है। तो सेक्शन ए जो आएगा ना वो आएगा अप्लाइड मैथ्स से। किससे आएगा? अप्लाइड मैथ्स से। मतलब ये समझ लो मैथ का जो थोड़ा इजी वाला पार्ट है उसका ये क्वेश्चन रहेगा, जिसमें मैट्रिक्स आ जाता है, डिटर्मिनेंट आ जाता है, सारणी का व्यू, ये सब चैप्टर आ जाते हैं। तो ये अप्लाइड मैथ से आएगा। कितने क्वेश्चन करने हैं आपको? 15 क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन करने हैं? 15। टोटल आपके पास टोटल कितने क्वेश्चन रहेंगे? 65। सब कुछ मिला के कितने रहेंगे? 65। ओके, तो आपके पास पहले वाले पार्ट में आपके पास में कितने क्वेश्चन करने हैं? Number of questions equal to कितना आपके पास में? नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको करने हैं 15, ठीक है ना। दिए भी रहेंगे 15 और करने भी हैं 15, मतलब कि सारे के सारे कंपलसरी हैं, यानी कि ऑल कंपलसरी। ओके, अब देखो यहाँ पे 35 और 35 70, ओके टोटल 70 हो गया ना, तो 70 और 15 कितना हो गया? 85 क्वेश्चन आ चुके हैं यहाँ पे। और आपको टोटल कितने करने हैं? 65। तो देखो क्या प्लानिंग बिठा लो, ऊपर 15 कर चुके हो, यहाँ पे पहले सेक्शन से B1, मतलब B का पहला पार्ट जो सेक्शन B1 है उससे भी आपको 25 क्वेश्चन उड़ाने हैं और दूसरे से भी आपको 25 क्वेश्चन उड़ाने हैं। ओके, मतलब 15 प्लस 25 प्लस 25 हो गया कितने भाई साहब? 65 क्वेश्चन। तो इस तरीके से आपको 15 25 25 की प्लानिंग करनी है। ओके, टोटल 85 क्वेश्चंस रहेंगे, करने कितने हैं? 65 करने हैं। पहले कंपलसरी सारे हैं, फर्स्ट सेक्शन में 15 में से 15 करने हैं, सेकेंड सेक्शन में दो पार्ट रहेंगे जिसमें से 35 में से 25 और 35 में से 25 करने हैं। तो इस तरीके से आपको अपने पेपर की फील्डिंग जमानी है दोस्तों। तो ओके बच्चों, मुझे लगता है कि मैंने ये स्कीम अच्छे से क्लियर कर दी है। अब हम आगे बताते हैं कि आपको जो सिलेबस है वो क्या है। सेक्शन ए का सिलेबस क्या है। सेक्शन ए का मतलब क्या है? अप्लाइड मैथमेटिक्स, मैंने फिर से बता दिया, ये थोड़ा सा ईजी वाला पार्ट रहेगा। एंड सेक्शन बी में आपके दो पार्ट रहेंगे, 35-35 क्वेश्चन के, 35 क्वेश्चन ईच के, जिसमें आपको कितने करने हैं? 25 हर सेक्शन में आपको करके दिखाने हैं।
अब आइए देखते हैं सिलेबस क्या है। तो ये आपके सामने ये देखिए NDA ने जो सिलेबस इशू किया है, ओके, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने, आपको इस मिल भी सकता है, जो NDA की समर्थ की वेबसाइट है वहाँ पर जा करके आप देख सकते हैं। तो देखिए सबसे पहला जो इसका पार्ट है वो क्या दिख रहा है, अप्लाइड मैथमेटिक्स। मतलब ये सबके लिए बेस, ये कॉमन है, सबको करना है ये, चाहे आप बीएससी मैथ करने वाले हो या बीएससी अप्लाइड मैथ करने वाले हो या कुछ भी करने वाले हो कोई प्रोग्राम मैथमेटिक्स का, तो ये अप्लाइड मैथमेटिक्स तो आपकी आनी ही आनी है। ओके, इसका कोड 319 है। अब देखो इसका सिलेबस देख लो, ये कितने मार्क्स का होगा, 15 मार्क्स का ना, अभी मैंने बताया था ना कितने मार्क्स का होगा, 15 मार्क्स का होगा, अभी मैंने बताया था। और इसमें 15 क्वेश्चन ही आएंगे और आपको 15 में से 15 अटेम्प्ट करने, मतलब कोई चॉइस नहीं है, पूरे के पूरे अटेम्प्ट करने हैं। अब आ जाओ देखते हैं कि सेक्शन ए में क्या-क्या टॉपिक है आपके पास में। तो देखिए सेक्शन ए में आपके पास में ये चैप्टर लिखे हुए हैं। सबसे पहले सेक्शन ए में क्या आ रही है, एल्जेब्रा आ रही है। ओके, ये पहली यूनिट है आपकी। ओके, फर्स्ट यूनिट क्या आ रही है आपकी, एल्जेब्रा। तो मैं यूनिट वाइज बता देता हूँ, यहाँ पे मैं लिखते भी जाता हूँ साइड में कि जो सबसे पहली यूनिट आ रही है, ओके, आपके पास किसमें, CUET में आपकी जो यूनिट आ रही है वो नंबर वन यूनिट है क्या, एल्जेब्रा। ये कौन सा पेपर चल रहा है, पेपर नंबर ए चल रहा है। ओके, तो सबसे पहले आपके पास में एल्जेब्रा आ रही है। अब एल्जेब्रा में देख लो क्या क्या आपके पास आ रहा है। मैट्रिक्स पूरा का पूरा आ रहा है, matrix and type of matrices, equality of matrices, transpose, symmetric and skew symmetric, algebra of matrices, determinant, inverse of matrices, solving the simultaneous equation using matrix method. तो बच्चों क्या बोलता हूं मैं, जो आपका ट्वेल्थ क्लास का मैट्रिक्स का चैप्टर है, ओके, ट्वेल्थ क्लास का किस चैप्टर है, मैट्रिक्स का चैप्टर है, बिल्कुल उससे और साथ में साथ डिटर्मिनेंट। ओके, तो मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट के जितने छोटे छोटे क्वेश्चन बन सकते हैं, बिल्कुल एकदम छोटे छोटे टाइप, बड़े क्वेश्चन जो लगाएगा वो महामूर्ख है, सामने बोल रहा हूँ भाई साहब, बिल्कुल बड़े क्वेश्चन मत लगाना, एकदम छोटे क्वेश्चन, बिल्कुल फुस पटाखा जो छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं ना वो लगा डालो भाई साहब, ठीक है ना। फिर उसके बाद देखो दूसरा जो पार्ट आता है वो कैलकुलस का। कैलकुलस मतलब आपका कौन सा वाला पार्ट, आपका एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, यानी कि चैप्टर नंबर छः जो था उसको पूरा सोच डालो आप तो भाई साहब मजे से एकदम, है ना। कैलकुलस का देखो क्या क्या आना है, हायर ऑर्डर डेरिवेटिव मतलब कि क्या, दो बार डिफरेंशिएशन, तीन बार differentiation, y two y three, okay, tangent and normal, increasing and decreasing, maxima and minima, ये बहुत अच्छे टॉपिक है, बहुत प्यारे टॉपिक है, तो ये कर डालिए आप कैलकुलस में। Then integration and its application मतलब समाकलन और इसका अनुप्रयोग में, इनडेफिनिट इंटीग्रल मतलब अनिश्चित समाकलन ऑफ सिंपल फंक्शन, मतलब आप इसमें से अपनी एनसीईआरटी उठाओ और ट्वेल्थ क्लास के सिंपल सिंपल प्रॉब्लम एकदम करते जाओ। Evaluation of indefinite integral, definite integrals, okay, definite integral, then इसके बाद application of integration area under curve, ये भी आपका टॉपिक है। एंड then differential equation आपके पास में, order and degree of differential equation बहुत ही सिंपल टॉपिक है। Formation of the differential equation, variable separable, बहुत शानदार बात, मतलब याद रखो, देखो सिलेबस देख के पढ़ा करो, कुछ भी मत पढ़ लिया करो।
डिफरेंशियल इक्वेशन में केवल दो टॉपिक आ रहे हैं, मतलब ज़्यादा कुछ नहीं आ रहा है। एक तो ऑर्डर एंड डिग्री आ रहा है और एक ही मेथड आ रही है वेरिएबल सेपरेबल, ना लीनियर आनी है ना होमोजीनियस आनी है, कुछ नहीं आनी है। और लास्ट यूनिट जो है मेरे ख्याल से इसकी ये प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है, हाँ लास्ट नहीं सेकंड लास्ट है। प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में क्या आना है, random variable and probability distribution. तो रैंडम वेरिएबल आपको पढ़ाना पड़ेगा क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में कुछ सिलेबस में से रैंडम वेरिएबल हट गया था शायद। एक्सपेक्टेड वैल्यू आपको बतानी पड़ेगी रैंडम वेरिएबल की, variance and standard deviation of random variable ये भी आपको बताना पड़ेगा, एंड बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन। मतलब चारों के चारों पॉइंट एकदम नए हैं एक तरीके से, तो इसको आप लोग पढ़िएगा अच्छे से। देन इसके बाद लीनियर प्रोग्रामिंग, तो लीनियर प्रोग्रामिंग में वही जो आप पढ़ करके आए हो, है ना, मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन करना प्रॉब्लम का, फिर उसके बाद ग्राफिकल मेथड है, मतलब उसको ग्राफ में प्लॉट करना, फिर फिजिबल एंड इनफिजिबल रीजन है और ऑप्टिमम फिजिबल सोल्यूशन। तो ये वही है सब कुछ जो आप पढ़ करके आए हो। तो ये हो गया आपका पार्ट वन। ओके, कितने मार्क्स का? पंद्रह मार्क्स का हो गया। अब इसके बाद आपके पास पार्ट टू है जिसमें आपको क्या दिया रहेगा, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव के दो सेक्शन दिए रहेंगे। ओके, तो बी वन कितने का आएगा, थर्टी फाइव। आपको लाने कितने अटेम्प्ट करने हैं, ट्वेंटी फाइव अटेम्प्ट करने हैं आपको। ओके, ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा बिल्कुल नहीं छुएंगे। तो इसमें देख लो कौन कौन सा चैप्टर है। Relation and function class twelfth का टॉपिक है भाई मजे से। Inverse trigonometric function class twelfth का है। देन इसके बाद एल्जेब्रा हाई लेवल की थोड़ी सी मैट्राइसेस इसमें आएगी, देख लीजिए। इसमें जो टॉपिक लिखे हुए हैं, ऑर्डर इक्वलिटी, मतलब वही जो आपका पूरा का पूरा जो सिलेबस था क्लास ट्वेल्थ का पूरा का पूरा वही छाप दिया गया है, तो वो आपको करना है। देन डिटर्मिनेंट में वही आपका क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस पूरा का पूरा। ओके, तो डिटर्मिनेंट पूरा आ रहा है। कैलकुलस में पूरी आपकी किताब क्लास ट्वेल्थ की कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी, ये भी कैलकुलस आपको करनी है। Okay, then application of derivative पूरा आपका सब कुछ आ रहा है, देख लो इसमें क्या, first derivative motivate geometrically and second derivative provable tool some problem, ठीक है, वही टेंजेंट एंड नॉर्मल जो आप छोड़ के आए हो कुछ सिलेबस में से हट गया था वो भी आप कर लीजिएगा। ओके, अब यहाँ पे अप्रॉक्सीमेशन भी है, ये भी आपको करना पड़ेगा, तो ये पूरा का पूरा ट्वेल्थ का टॉपिक है। देन इसके बाद में देखिए इंटीग्रल, इतने फॉर्म के इंटीग्रल आप करके जाइए, किसके लिए, अप्लाइड नहीं है ये, ये आपका बी वन पार्ट है। किस कौन सा पार्ट है, बी वन पार्ट। कितने लाने हैं, पैंतीस में से कितने खींचने आपको, पच्चीस खींचने, बार बार बताऊंगा, बार बार बताऊंगा। ओके, ये देखो भाई साहब, इसके बाद एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल में वही आपको पैराबोला एलिप्स बना करके एरिया फेरिया निकालना पड़ता था, ये भी प्लेन ट्वेल्थ का टॉपिक है। डिफरेंशियल इक्वेशन में देख लो भाई साहब, अब आपके पास में क्या क्या आ गया। ओके, आपके पास में आ चुका है differential equation by the method of separation variable, homogeneous भी आ गया है और साथ ही साथ में लीनियर भी आ गया, मतलब सब कुछ आ चुका है जिनको आपको करना है। कितना करना है, पैंतीस में से कितने लाने हैं, पच्चीस क्वेश्चन आपको करके आने हैं। ओके, देन इसके बाद बात करते हैं वेक्टर एंड थ्री डायमेंशन। देखो पार्ट टू है अभी ये, अब ओके ये क्या हो गया मेरे ख्याल से, हाँ ये बी टू शुरू हो गया है ना। अभी तक क्या चल रहा था, बी वन चल रहा था, ये बी वन पार्ट था है ना, ये कौन सा पार्ट था, बी वन वाला पार्ट था। अब जो है अपना बी टू वाला पार्ट यहाँ पे शुरू हो चुका है ना, बी टू वाला पार्ट है अभी नहीं हुआ, हाँ अभी बी वन का ही पार्ट है, हाँ देखिए बी वन के पार्ट में यूनिट नंबर फोर है। Unit number four vector and three dimensional, तो पूरा वेक्टर की जो आपकी वेक्टर जो आपने पढ़ी है है ना ट्वेल्थ क्लास में, पूरी वेक्टर आपको यूज़ करनी है, ठीक है ना, ये वेक्टर है। एंड थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री का पूरा जो चैप्टर है आपका ट्वेल्थ क्लास का, वो थ्री डी का पूरा आने वाला है। इसमें प्लेन भी आएगा, दो प्लेन आएगा, तीन, जितने भी प्लेन होते हैं उतने प्लेन आएंगे। Then इसके बाद एल पी पी यानी लीनियर प्रोग्रामिंग पूरा पढ़ लीजिए ट्वेल्थ क्लास का, वो भी आएगा। ओके, और ट्वेल्थ क्लास की पूरी प्रोबेबिलिटी देख लो, Bayes theorem, random variable, probability distribution, mean and variance of the haphazard variable and repeated incident, Bernoulli trial आपको पढ़ के जाना, मतलब वही पूरी क्लास ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स है। चलिए, तो ये क्या था, ये था पार्ट बी वन। क्या था पार्ट बी वन? कितने क्वेश्चन दिए रहेंगे? पैंतीस। करने कितने हैं? पच्चीस। ओके, चलिए अगला बात करते हैं पार्ट बी टू की। ओके, पार्ट बी टू, देखो भाई साहब ये जो सेक्शन है ये वाला बी टू वाला है, ठीक है ना। ओके बच्चों, तो आपने क्या देखा यहाँ पर, आपने पार्ट बी वन देख लिया है। ओके, बी वन पार्ट क्या था आपका, प्योर मैथमेटिक्स जो था वो आपका था, कितने का आएगा ये थर्टी फाइव मार्क्स का दिया रहेगा और आपको ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन यहाँ पर करके लाने, thirty five question, sorry thirty five question दिए रहेंगे और आपको ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन उठाने हैं। चलिए अब देखते हैं इसके बाद पार्ट बी टू। तो बी टू फिर से किसका पार्ट है, अप्लाइड मैथमेटिक्स का फिर से सिलेबस आ चुका है। ओके, ये अप्लाइड मैथमेटिक्स के इसमें चैप्टर रहेंगे। ओके, अप्लाइड के देखिए कौन कौन से इसमें चैप्टर, एक मिनट एक मिनट, ये तो पहले का ये बी टू यहाँ से शुरू हो रहा है। यस, ये देखिए B two section B two applied mathematics यहाँ से शुरू हो चुका है। अब इसमें जो जो चैप्टर्स आने हैं उनको पढ़ते जाइए। कुछ चैप्टर्स इसमें न्यू हैं जो आपने कभी पढ़े नहीं हैं, तो उनकी आप तैयारी अलग से कीजिए, जैसे numbers, quantification and numerical application, जिसमें मॉडुलो अर्थमेटिक आपने कभी नहीं पढ़ी है, modulus of the integer, arithmetic of the modulus, ये आपको पढ़ के जानी पड़ेगी। कॉन्ग्रुएंस मॉडुलो आपको पढ़ना पड़ेगा, define congruence modulo, apply the definition of various problem. Alligation and mixture, understanding the rule of alligation and produce a mixture in the given price, determine the mean price of the mixture, apply rule of alligation. Okay, then numerical problem part D है इसी, मतलब ये क्या चल रहा है आपके पास में, ये यूनिट वन है, इसमें नंबर भी है, क्वांटिफिकेशन है, न्यूमेरिकल एप्लीकेशन है। मतलब इसमें जो आपका क्लास एट तक की मैथ्स होती थी जिसमें आप लोग मिश्रण वगैरह पढ़ते थे कि दो लीटर पानी में तीन लीटर शक्कर मिला दी गई, उसमें फिर दो सौ ग्राम लीटर पानी और डाल दिया गया, ये सब उस टाइप के numerical problem. Boat and streams यानी कि distinguish up stream and down stream problem, class tenth का नॉलेज यहाँ पे थोड़ा सा लगेगा। Express the problem in the format, form of question, equation. Okay, pipes and cistern की प्रॉब्लम है, race and races and games की क्वेश्चंस है। Compare the performance of the two player with respect to the time, distance, time taken, work done from the given data. Partnership के भी क्वेश्चंस आएंगे जो कि थोड़ा सा डिफिकल्ट मुझे भी लगता है, क्योंकि ये थोड़ा सा मैथ से अपनी जो रेगुलर मैथ्स होती है थोड़ा सा हट जाता है। पार्टनरशिप में आपको वही प्रॉफिट लॉस है ना और गेन वगैरह का concept, difference between the active partner and sleeping partner, determine the gain और loss to be divided among the partners in the ratio of their investment with due consideration of the time, volume, surface area and solid form using two or more shapes, ठीक है ना। मतलब यहाँ पे क्या है आपके पास में ये एक तरीके का मेंसुरेशन भी आ गया। फिर न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल इनइक्वालिटीज़, हाँ ये आपने कहाँ पढ़ा है, एलेवेंथ क्लास का टॉपिक है ये न्यूमेरिकल इनइक्वालिटीज़, तो यहाँ पे एलेवेंथ का आ गया। देन देखते हैं एल्जेब्रा, एल्जेब्रा में क्या है, मैट्रिक्स है, identify different kind of matrix, तो मैट्रिक्स का ठीक एक तरीके का क्या है, अ, तरीका पहचानना अलग अलग। इक्वालिटी ये बहुत ही सिंपल टॉपिक है, स्क्यू, स्क्यू सिमेट्रिक, सिमेट्रिक ये पढ़ के आए आप लोग, सममित और विषम सममित। देन इसके बाद कैलकुलस है, हायर ऑर्डर डेरिवेटिव आपको जानना पड़ेगा, understanding differentiation of the parametric function, ये भाई आपके सिलेबस में था तो प्योरली ये ट्वेल्थ का है। ओके, मार्जिनल कॉस्ट का एक क्वेश्चन रहेगा आपके पास में, ये देखिए marginal revenue, marginal cost, then maximum and minimum वही ट्वेल्थ क्लास का पूरा कंसेप्ट है। Then probability distribution unit number four जो है क्या है इसमें देखिए प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में concept of the random variable, probability distribution, find the probability distribution of the discrete random variable, ये वाला पार्ट भी आपका ट्वेल्थ क्लास का है। Mathematical exceptions, apply the arithmetic mean for the frequency distribution, find the accepted value of a random variable, तो ये भी ट्वेल्थ क्लास का टॉपिक है। देन वेरिएंस आपका ये भी ट्वेल्थ क्लास में आ जाता है। देन इसके बाद ये इंडेक्स नंबर, ये थोड़ा सा नया टॉपिक है, ये कॉमर्स में जाता है, आपको थोड़ा सा इसको अलग से पढ़ना पड़ेगा। Types of index number, okay, construction of the index number and test of the adequacy in the index number. Then unit five six में आते हैं, unit, unit, unit five, unit five, six और फाइव दोनों लिखा हुआ है, ओके, मतलब ये दोनों यूनिट होंगे, I thought so, actually unit यहाँ पे यूनिट सिक्स लिखना था, ओके, दो बार हो गया। Index number and time based data, so population and sample, ये थोड़ा सा न्यू टॉपिक है, इसको भी आप लोग देखिएगा, जब मैं पढ़ाऊंगा तो आपको बताऊंगा। Parameter and statistics of the statistical interface, ये भी न्यू टॉपिक है, आपने कभी आज तक इसको देखा नहीं होगा, ओके, ये भी आपका पूरा का पूरा न्यू टॉपिक है, okay. And index number, time based data, ये भी पूरा का पूरा क्या है, न्यू टॉपिक है। ये सिक्स यूनिट में पूरा का पूरा नया टॉपिक आपको पढ़ के जाना है। देन सेवेंथ है आपके पास में फाइनेंशियल मैथमेटिक्स में, फाइनेंशियल मैथमेटिक्स में ये देखिए ये सारे टॉपिक ये भी आपके क्या न्यू है, ओके, ये भी सारे के सारे टॉपिक आपके पास में क्या है, न्यू है, ठीक है। एंड लीनियर प्रोग्रामिंग ये आपने पढ़ा हुआ है, लीनियर प्रोग्रामिंग आपका वही है जो आप पढ़ करके आए हो, ग्राफ बनाते थे और फिर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज आप एस्टिमेट करते थे, तो ये क्लास ट्वेल्थ का ही टॉपिक है, क्लास नाइन्थ यूनिट है। देन इसके बाद फिजिबल इनफिजिबल रीजन बहुत ही पढ़ के आए हैं, feasible and feasible solution, optimal feasible solution, ये भी हम पढ़ के आए हैं। तो ये सारा का सारा मैंने एक बार सिलेबस बहुत जल्दी में आपके सामने रख दिया है, ठीक है। अब करना क्या है, देखो अब आपको क्या है, आपको देखो एक चीज़ समझ में आ रही है आपको कि पूरा का पूरा ट्वेल्थ का सिलेबस आ रहा है। एलेवेंथ का केवल एक टॉपिक अपन को मिला जिसका नाम है लीनियर इनइक्वालिटी और मॉडुलस फंक्शन थोड़ा सा, है ना। तो स-, आप जो है पहले तो आपको बेसिक पेपर की तैयारी करनी है, सबसे पहला मतलब पार्ट वन की तैयारी करो, पार्ट वन की तैयारी करो और फिर उसके बाद बी वन की तैयारी करो और बी टू की तैयारी करो। बी वन आपको करना है एंड देन बी टू आपको करना है, ठीक है ना। तो इस तरीके से मैंने पूरा पैटर्न तो आपको बता ही दिया। क्या पैटर्न भाई साहब, सबसे पहले आपके सामने पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, वो किस पार्ट में है, ए पार्ट में है, और आपको पंद्रह में से पंद्रह अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है ना। दूसरा पार्ट क्या है, बी का बी वन पार्ट है, जिसमें आपके पास में कितने क्वेश्चन आएंगे, पैंतीस, और पैंतीस में से आपको कितने उठाने हैं, twenty five out of thirty five उठाने हैं।
दूसरा दूसरा पार्ट क्या भाई साहब, बी टू है। बी टू में आपको थर्टी फाइव क्वेश्चन रहेंगे जिसमें ट्वेंटी फाइव उठाने हैं, किसमें से थर्टी फाइव में। तो ये थी पूरे पेपर की स्कीम और इसके अकॉर्डिंगली आप तैयारी करो। अब मेन सबसे बात आती है सर तैयारी करें कहाँ से, तैयारी करना कैसे है, CUET की तैयारी कहाँ से होगी। तो बच्चों काम की चीज़ सुन लो, जो आपका ट्वेल्थ का पोर्शन हो रहा है उसमें आपको करने कैसी प्रॉब्लम करनी है, उसमें आपको केवल एन सी ई आर टी की एकदम छोटे-छोटे प्रॉब्लम करने हैं, बिल्कुल वन मार्क वाले। ओके, वन मार्क्स से लेके टू मार्क्स, इससे ऊपर आपको नहीं जाना है। अगर आपने टाइम टेकिंग प्रॉब्लम ले लिया तो इसमें आपकी गलती है। आप क्यों ले रहे हो टाइम टेकिंग प्रॉब्लम, आना ही नहीं है, बिल्कुल हाथ मत लगाओ, टाइम टेकिंग प्रॉब्लम छूना भी नहीं है। ओके, तो एनसीईआरटी आपको वन मार्क ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी शुरू से लेके एंड तक सारे चैप्टर आ रहे हैं, पूरे आ रहे हैं। ऐसा कोई चैप्टर नहीं है ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी का कि जिसको बाहर किया गया हो। ओके, तो आप क्या करो, सारे के सारे चैप्टर जो है आप पूरे उसके पढ़ डालो। देखो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आ रहा है ना, देख लें जरा एक बार, मैट्रिक्स आया था, ओके, एंड कैलकुलस, इसके बाद यहाँ पे ओके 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 ओके, चलो हाँ ये देखो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री भी आया था, मैंने ज़्यादा कुछ नहीं बोला था, रिलेशन फंक्शन भी आया था, मतलब पूरा का पूरा ट्वेल्थ की बुक आ रही है, मतलब ट्वेल्थ की बुक बिल्कुल छाप दी इन लोगों ने सिलेबस में। तो आप ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पूरी कर लो। अब इसके बाद अगर ट्वेल्थ की एनसीईआरटी के कंसेप्ट आपके बन जाते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन कर दिए, देन क्या है, इसके भी पहले एक काम रहेगा, पूरे फॉर्मूले आप याद कर लो, बिल्कुल आपको फॉर्मूले रटे होने चाहिए, फॉर्मूले आप क्या करो याद कर लो। ओके, याद कर लो। देन इसके बाद आपको क्या करना है, एक बुक आती है बच्चों जिसका नाम है मैथ्स की एग्जाम्पलर। क्या नाम है, एग्जाम्पलर। उसके सारे ऑब्जेक्टिव यानी कि वन मार्क्स और टू मार्क क्वेश्चन उसके याद से पूरे के पूरे कर डालो। ओके, क्या कर डालो, वन मार्क और टू मार्क के क्वेश्चन जो हैं आप ऑब्जेक्टिव के पूरे कर डालो। उसके बाद आपको ज़रूरत पड़े तो आप किसी भी पब्लिकेशन की बुक उठा करके कर सकते हो, बट मैं ये दो चीज़ें ज़रूर बोलूँगा, एक तो आप एनसीईआरटी कर लो और दूसरी एनसीईआरटी की जो एग्जाम्पलर प्रॉब्लम आती है वो आप कर डालो। इतना बहुत है, बहुत है, बहुत है, बहुत है। अगर आपने ये कर लिया ना तो मैं क्या कह रहा हूँ भाई, पंद्रह वाला पहला सेक्शन तो आप उखाड़ फेंकोगे, बिल्कुल आराम से फेंक दोगे उसको, मतलब पंद्रह आपने उठा लिए, पंद्रह में से पंद्रह। देन उसके बाद जो दूसरा सेक्शन है वो ट्वेंटी फाइव आपको उठाने हैं, वो भी आप आराम से उठा लोगे। और थर्टी फाइव वाला जो सेक्शन, जो सेकंड सेक्शन है, उसमें भी आपको ट्वेंटी फाइव उठाने हैं थर्टी फाइव में से, उसमें से थोड़ी आपको मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि उसमें कुछ टॉपिक जो हैं वो आपने आज तक पढ़े नहीं है। बाकी पहला सेक्शन ए और बी वन उठाना तो बहुत आराम है, बहुत आराम से आप इस सेक्शन को कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये आज की जानकारी थी, इसमें मैंने आपको पूरा सिलेबस बता दिया बड़े मज़े से, है ना। पूरा सिलेबस मैंने आपको कवर करा दिया कि सिलेबस में क्या आना है, कितने पार्ट हैं। अब मैं इसको जो है आपको मैं अगले क्लास में जो है मैं इसकी एक और तैयारी लेकर के आऊँगा, कैसे करना है, पढ़ाई कैसे करनी है, जल्दी कैसे करेंगे अपन क्वेश्चंस, क्वेश्चन करने में ट्रिक कैसी लगेंगी, है ना? क्योंकि ये देखो, याद रखो कि ये जो एग्ज़ाम है इसमें टैलेंट से कुछ नहीं होने वाला है। ये एग्ज़ाम किसका, स्पीड का है। जी भाई साहब, मैं बता दूं आपको ये एग्ज़ाम आपको किसका स्पीड का है, क्योंकि आज की जो पहली लाइन थी आपने देखा होगा, जो वीडियो में मैंने बताया था, आज देखा था, सबसे पहली लाइन जो थी वो क्या थी, देखो भाई साहब वो कहाँ गया भाई, ये ना, हाँ यस। तो आज जो था, आज जो थी पहली लाइन वो क्या थी, वीडियो जो था स्टार्ट हुआ था तो मैंने क्या बताया था, ये देखो ध्यान से, आपके पास में कितने मिनट, 45 मिनट्स हैं और 45 मिनट का आपको कितने क्वेश्चंस करने हैं, 65, मतलब समय है केवल आपके पास 45 मिनट और क्वेश्चन आपको करने हैं कितने, 65 क्वेश्चन करने हैं, मतलब एक मिनट से भी एक क्वेश्चन आपको किस्मत देने वाली है और आपको उस किस्मत से लड़ना है दोस्तों। तो बहुत ही बढ़िया एग्ज़ाम है, बहुत ही मस्त एग्ज़ाम है। ओके, याद रखिएगा इसमें जीतेगा वो जिसकी रफ्तार ज़्यादा होगी, जिसकी क्या होगी, रफ्तार जिसकी ज़्यादा होगी वो जीतेगा। इसमें वो नहीं जीतेगा इस एग्ज़ाम में जो ज़्यादा जानता होगा, इसमें वो जीतेगा जो ज़्यादा भागता होगा। तो मित्रों आपको इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए चीता बनना है, चीते की रफ्तार होगी तभी आप CUET 2023 को फोड़ पाओगे। ओके, तो रफ्तार लानी है चीते की, तो करनी होगी जोरदार प्रैक्टिस। जैसे मैंने आपको बताया है, दो आपको इंपॉर्टेंट मैंने बताया कि एनसीईआरटी और एग्जाम्पलर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, आपको जो छोटे क्वेश्चंस हैं उनको आपको फटाफट फटाफट करना है। अपनी स्पीड बढ़ाइए, शांत।